हाय फ्रेंड्स, आज कुछ इंपॉर्टेंट switch words बताने जा रही हूँ। Switch words इंग्लिश के वो words होते हैं जिनकी वाइब्रेशंस बहुत हाई होती है और जब इनको हम अब किसी इंटेंशन के साथ चैंट करते हैं तो वो इंटेंशन, उसकी फ्रीक्वेंसी इतनी हाई होती है कि वो यूनिवर्स में जाता है एंड मैनिफेस्ट हो जाती है। मतलब सबकॉन्शियस बहुत ईजिली इसे एक्सेप्ट कर लेता है, इसलिए Switch Word में इतनी पावर्स होती है और इसलिए हम Switch words लेके भी आते हैं। ठीक है, Switch words सिर्फ इंग्लिश के words होते हैं कैपिटल लेटर में लिखे हुए। ठीक है, आप इनको लिख भी सकते हैं, इनको चैंट भी कर सकते हैं, इनको अपनी किसी बॉडी पार्ट पे लिखना चाहें तो वहाँ पे भी लिख सकते हैं। बट अभी जितने भी मैं Switch words बता रही हूँ ये तीन चार words को मिल करके बने हुए हैं, तो इसलिए बॉडी पार्ट पे अगर आप लिखेंगे तो वो आप देख लीजिएगा, नहीं तो आप चाहें तो इसको आप अपने जर्नल में लिख सकते हैं, चैंट कर सकते हैं। अभी संडे को शरद पूर्णिमा है, जिस दिन वैसे भी वाइब्रेशंस हाई हैं, तो मेरा ये मानना है कि उस दिन तो ज़रूर आप लोग Switch Word चैंट कीजिएगा, जो भी आपके विशेस के अकॉर्डिंग सेट बैठ रहा है। मैं यहाँ पे चार पांच Switch words बताने वाली हूँ हर अलग अलग विशेस के लिए, तो वो आप ध्यान से देखिए। सबसे पहले मैं बता रही हूँ अपनी फाइट्स को रिजॉल्व करने के लिए और कम्युनिकेशन को ठीक करने के लिए, कम्युनिकेशन को आ, मतलब कम्युनिकेशन में जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, कम्युनिकेशन किसके साथ, आपके पार्टनर्स के साथ या आपके किसी फैमिली मेम्बर्स के साथ, ठीक है, किसी के साथ भी आपकी लड़ाई झगड़ा चल रहा है और कम्युनिकेशन नहीं है, उनके लिए क्या Switch Word है, सिंपल सा टुगेदर डिवाइन लव। ओके, ये सारा कैपिटल में होगा, टुगेदर डिवाइन लव। तो आप इसकी चैंटिंग करते समय, आप सारा दिन काम करते समय या नॉर्मल आप बैठे हैं तो भी, कैसे भी करके आप इसको मन में भी चैंट कर सकते हैं, आप इसको विस्पर कर सकते हैं, आप इसको बोल सकते हैं, जिस भी तरह से चैंट करनी है कर सकते हैं। ठीक है, together divine love, together divine love. और उस इंटेंशन को आप माइंड में रख सकते हो। सपोज किसी पर्टिकुलर पर्सन, आपका स्पेसिफिक पर्सन है, उसके साथ आपको अपना रिश्ता ठीक करना है, ओके, एंड कम्युनिकेशन को भी स्टेबलाइज करना है, तो उस टाइम पे आप सिंपल उस इंटेंशन को मन में रखें और together divine love, together divine love. Intention problem वाली नहीं होनी चाहिए, इंटेंशन ऐसी होनी चाहिए कि आपको वो चीज़ मिल गई है, आप बहुत अच्छे कम्युनिकेशन में हो, रिलेशनशिप बहुत स्मूथ है, ये इंटेंशन रखते हुए आपको इसको चैंट करना है। नेक्स्ट जो Switch Word है वो है टुगेदर फाइंड काउंट डिवाइन। ये है मनी के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, मनी को मिराक्युलसली अट्रैक्ट करने के लिए। ओके, सो इसके लिए जिसको भी मनी की प्रॉब्लम चल रही है वो इंटेंशन ये रखेंगे कि अभी हमारी Life में मनी का फ्लो बहुत अच्छा है, बहुत स्मूथ फ्लो है। सिर्फ इतना सा इंटेंशन, सिंपल सा इंटेंशन रख के आपको चैंट करना है together find count divine, together find count divine, together find count divine. ये चैंट रहेगा, आप मन में कर सकते हो, विस्पर कर सकते हो, जैसा भी मैंने बताया, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं, कहीं अगर घूमने जा रहा है कोई आपका अपना या आप खुद, तो हमारी इंटेंशन क्या होती है कि जो भी घर से बाहर निकला है वो बहुत सेफली अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच जाए और फिर वापस घर सेफली आ जाए। तो सेफ ट्रैवल के लिए आप चैंट कर सकते हैं divine order, okay, divine order, divine order, divine order. Intention आपको रखना है कि बहुत सेफली वो घर आ चुके हैं या आप कहीं सेफली बहुत ट्रैवल कर चुके हो, ठीक है। सो ये तीन Switch Word बता दिए मैंने। नेक्स्ट है एग्ज़ाम पास करने के लिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स आते हैं कि एग्ज़ाम्स के लिए कुछ बताइए, तो एग्ज़ाम्स के लिए आप लोग चैंट कर सकते हैं ऑन डिवाइन, ठीक है। ऑन एक ऐसा Switch Word है जो आपको डेस्टिनेशन पे पहुंचाता है और सक्सेसफुल डेस्टिनेशन पे पहुंचाता है, ठीक है। So on divine, on divine, on divine, इसकी आप चैंटिंग भी कर सकते हो, इसको आप लिख भी सकते हो जितनी बार चाहें। आप चाहो तो ऐसा कर सकते हो कि ऑन डिवाइन, ऑन डिवाइन लिखते लिखते बीच में एक छोटा सा सर्कल बना दिया जो एनर्जी सर्कल जैसा हो जाएगा। ब्लू कलर का पेन यूज़ करिए, वहाँ पे आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड जितने भी मार्क्स आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो या आपको चाहिए वो मार्क्स आप प्रॉपर वहाँ लिख सकते हैं, ठीक है। प्रेजेंट टेंस में सपोज अगर किसी को 90% मार्क्स चाहिए तो मुझे 90% मार्क्स मिल गए हैं, that's it, I have received, I have got, I have scored 90% marks, simple, ठीक है। एंड उसके आजू बाजू में या पूरा का पूरा पेपर आप फिल कर सकते हो इस Switch Word से, विच इज़ ऑन डिवाइन, ठीक है। सो ये ऑन डिवाइन वर्ड है आप लोगों के लिए। इसके बाद है यस, बहुत खूबसूरत लगने के लिए, अट्रैक्टिव लगने के लिए, अट्रैक्शन पावर्स को हाई करने के लिए, जो हम सबको चाहिए, हर किसी को चाहिए कि हमारी अट्रैक्शन पावर्स इतनी हाई हों कि हम इतने अट्रैक्टिव लगें कि हमें किसी और में कोई कमी दिखे ही नहीं, राइट। उस तरह की अट्रैक्शन पावर्स, उस तरह की पॉजिटिविटी, उस तरह की पावर को अट्रैक्ट करने के लिए जो Switch Word है वो सिंपल सा तीन शब्दों का है, together divine praise, okay, together divine praise. ये आप लोग अपने लिए भी कर सकते हो। अच्छा हाँ, एक क्वेरी आप लोगों की आएगी कि एक बार में हम कितने Switch words अपने लिए बोल सकते हैं, जैसे कि अट्रैक्शन पावर्स चाहिए तो आप लोग क्या ये together divine praise, together divine praise ये करने के बाद कोई और Switch Word भी बोल सकते हो? यस, बोल सकते हैं आप अगर चाहें तो। बल्कि मेरा ये मानना है कि कोई पर्टिकुलर विश है, सपोज मान लीजिए आप अपने स्पेसिफिक पर्सन के साथ कोई फाइट रिजॉल्व करना चाहते हैं, कोई, कोई भी लड़ाई झगड़ा जो वो ख़त्म करके बातचीत शुरू हो जाए, ऐसा कुछ चाहते हैं, तो उसके लिए तो हमारा जो Switch Word है वो है टुगेदर डिवाइन लव, ठीक है। लेकिन उससे पहले हम अपनी अट्रैक्शन पावर्स क्यों नहीं इतनी बढ़ा लें कि फिर हम जो भी चीज़ें फिर चैंट करें अपनी विशेष से रिलेटेड, वो बहुत जल्दी हम पॉजिटिविटी अट्रैक्ट कर पाएँ, रिजल्ट अट्रैक्ट कर पाएँ। तो बेस्ट है कि अपने किसी Wish के लिए Switch Word को आप चैंट करने से पहले अपनी अट्रैक्शन पावर्स के लिए टुगेदर डिवाइन प्रेज चैंट करें ताकि आपकी वो Vibration Raise हो जाए, ठीक है। सो अपने लिए कुछ भी, मतलब आप अगर मैं बोलूँ दो तीन मिनट अपने लिए चैंट कर लें, together divine praise, together divine praise, together divine praise, together divine praise. Intention या फील सिर्फ इतना कि मेरी Vibration इस Switch Word से बहुत हाई लेवल पे जा रही है, बहुत हाई हो रही है। इसके बाद आपका जो भी, जो भी मैंने अभी Switch words बताए हैं उसमें से जिस भी Wish से रिलेटेड जो Switch Word है उसको आप चैंट कर लीजिए, सिंपल, ठीक है। अच्छा, इसके बाद हेल्थ अट्रैक्ट करने के लिए, हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है, हेल्थ को अट्रैक्ट करने के लिए जो Switch Word है वो है बी टुगेदर डिवाइन, ठीक है। तो हेल्थ के लिए हो गया switch word be together divine. अब जितने भी लोग हेल्थ प्रॉब्लम में हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है हेल्थ में, तो वो बी टुगेदर डिवाइन ये Switch Word आप चैंट भी कर सकते हो। कोशिश कीजिए इस सेम Switch Word को आप अपने मेडिसिन्स पे भी लिख सको कैपिटल लेटर में ब्लू कलर के पेन से, ओके। ये वहाँ आपको बहुत हेल्प करेगा। एक चीज़ और बता देती हूँ, अभी पूर्णिमा है, पूर्णिमा के रिचुअल ऑलरेडी मैंने डाल दिए हैं और आप लोगों को करना ही है, प्लीज़ ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा पूर्णिमा है, शरद पूर्णिमा का दिन है, बहुत इफेक्टिव है, इसलिए उस दिन वॉल्फ की पावर भी एक्टिव होती है। फुल मून पे वॉल्फ की पावर बहुत एक्टिव रहती है। तो आ, कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी Wish है, कुछ भी है, उसके लिए आप वॉल्फ मेडिटेशन की मेरी जो वीडियो है वो कर सकते हो, नहीं तो simple wolf magic begin now का चैंट करिए, इंटेंशन माइंड में रख के कि मेरी ये Wish मुझे मिल गई है, ठीक है। सिर्फ ये इंटेंशन रख के wolf magic begin now, wolf magic begin now, इसका चैंट ज़रूर कर लेना। आप चाहो तो 108 टाइम्स आप माला लेके कर सकते हो, कोई भी माला चलेगी, ठीक है। या सिंपल आप सिंपल अपने फिंगर्स पे भी काउंट करके आप वॉल्फ मैजिक बिगिन नाउ का चैंट कर सकते हो। अगर आप चाहें तो रात में सोने से पहले इसकी जो चैंटिंग की हुई हो ऑलरेडी वीडियोज़ हैं, उसको आप सुन सकते हो, चैंटिंग को सुन करके और इंटेंशन ये माइंड में रख के कि मेरी ये पर्टिकुलर Wish मुझे मिल गई है, उसको सुनते हुए आप सो सकते हो। तो ये वॉल्फ मैजिक बिगिन नाउ, इसकी चैंटिंग अभी आप शुरू कर सकते हो, ठीक है। आप चाहो तो आज से शुरू कर सकते हो ताकि आप शरद पूर्णिमा तक, मतलब संडे तक आपकी वाइब्रेशंस और भी हाई हो जाए और जो भी पर्टिकुलर आपके विशेज़ हैं उसमें आप जल्दी से मैनिफेस्ट कर पाएँ, चाहे वो स्टडीज़ से रिलेटेड मार्क्स हैं, जॉब है, कोई और प्रॉब्लम से आपको निकलना है, स्पेसिफिक पर्सन मैनिफेस्ट करना है, आपको अपने पेरेंट्स को मनाना है, थर्ड पार्टी रिमूवल के लिए भी बहुत इफेक्टिव होगा ये, ओके। इंटेंशन सिर्फ इतना, the third person has moved away from your partner's life, that's it. बस इतना सा इंटेंशन अपने माइंड में रखना है कि कोई भी तीसरा चौथा बंदा जो भी था वो आपके पार्टनर के लाइफ से जा चुका है, कहीं और मूव ऑन कर चुका है। नाउ अभी आपका रिलेशनशिप बिल्कुल सेफ सिक्योर है। सिर्फ इतना सा इंटेंशन रख के wolf magic begin now, wolf magic begin now का चैंट आप सारे दिन कर सकते हो। सो, ये पूर्णिमा का दिन मिस मत करिएगा। आपके जितने भी रिजल्ट्स हैं, रिलेशनशिप है, उसकी हीलिंग के लिए बहुत ब्लेस्ड डे है। ओके, सो ये सारे रिचुअल्स ज़रूर कीजिए एंड ये सारे Switch words को यूज़ करना शुरू कीजिए अपनी अपनी लाइफ में। बहुत मिराक्यूलसली हेल्प करते हैं Switch words. अफर्मेशन देना शुरू कीजिए अपने प्रॉब्लम्स के लिए या अपने विशेज़ के लिए, पॉजिटिव अफर्मेशन दीजिए। अफर्मेशंस भी बहुत हेल्पफुल होते हैं। ओके, सो ये सब कीजिए एंड I hope कि गोल्डन मिनट आप लोग यूज़ कर रहे होंगे, भूले नहीं होंगे। ठीक है, सो गोल्डन मिनट हर दिन का यूज़ कीजिए। और अभी क्योंकि फेस्टिव सीजन शुरू हो गया है, सब हैप्पी मूड में है, तो वैसे भी वाइब्रेशंस हाई हैं। गोल्डन मिनट में बहुत जल्दी मैनिफेस्ट होती हैं चीज़ें। अपने अपने विशेज़ को गोल्डन मिनट में मैनिफेस्ट करना मत भूलिएगा। Okay, so that's all guys, thank you so much. और मेरे नाम से कहीं पे भी कुछ भी आपको आ रहे हैं अगर कमेंट्स में कि ये मेरा नंबर है और मुझे कांटेक्ट कीजिए, पर्सनल रीडिंग करवाइए, प्लीज़ उन सब फेक और फ्रॉड नंबर्स के चक्कर में मत पड़िएगा, वो सब फेक एंड फ्रॉड हैं। मेरे नंबर्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे या वीडियो के स्टार्टिंग में अगर कोई मैं लगा देती हूँ स्क्रीन, हर वीडियो में कभी-कभी कोई वीडियोस मिस हो जाते हैं तो मैक्सिमम वीडियोस में है, उसमें जाकर के आप मेरा इंस्टा आईडी देख सकते हैं या मेरा व्हाट्सएप नंबर आप देख सकते हो जिस पे आप लिख सकते हो एंड वहाँ पे हम जो भी है कम्युनिकेट कर सकते हैं। ठीक है, so that's all guys, thank you so much and God bless you all.